फ्रेंड्स, ये professional dashboard ऑप्शन आपको शो नहीं हो रहा है तो इस ऑप्शन को आप कैसे ला सकते हैं एंड uh, हम insight कैसे चेक कर सकते हैं इसके बारे में जानकारी जानने वाले हैं। एक्चुअली यहाँ पे सेकंड आईडी में यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ। तो ये आईडी मैंने ओपन की, लेट से आप देख सकते हो professional dashboard यहाँ पे शो नहीं हो रहा है। साथ में यहाँ पे साइड के इस थ्री लाइन पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे गेट insight वाला भी ऑप्शन मुझे शो नहीं हो रहा है। तो इस problem को कैसे सॉल्व करें आज के इस वीडियो में जानने वाले हैं। ध्यान से वीडियो को देखिए, काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल वीडियो है आपके लिए। अब ये वीडियो देखते देखते कोई भी problem आती है ना तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो कहीं ना कहीं लग रहा है इस वीडियो को लाइक करना चाहिए, हेल्पफुल वीडियो है तो ज़रूर लाइक करें। 200 लाइक का टारगेट रख देता हूँ, ज़रूर कंप्लीट करना। चलिए ज़्यादा समय व्यतीत ना करते हुए इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। अब तरीका जानने से पहले एक सजेशन देना चाहूँगा। सबसे पहले instagram को अपडेट करिए क्योंकि professional dashboard एक नया ऑप्शन है। ओके, अपडेट के कारण आपको दिख जाएगा, पहले तो अपडेट करिए। चलिए अपडेट तो आपने कर लिया ना, तो चलिए सीधे पॉइंट पे आते हैं। तो get insight and professional dashboard show नहीं हो रहा है तो उस स्थिति में आपको क्या करना है फ्रेंड्स, सबसे पहले instagram के profile के ऊपर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद कॉर्नर में थ्री लाइन दिखाई देगी, उस पर आपको क्लिक करना है एंड सेटिंग पे क्लिक करना है। अब सेटिंग ओपन करने के बाद अकाउंट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पे चेक करना है स्विच अकाउंट टाइप या switch to professional account option आपको शो हो रहा है या नहीं हो रहा है। अगर शो नहीं हो रहा है तो सिंपली यहाँ पे आपको बैक जाना है। बैक यहाँ पे सेटिंग में जाना है। सेटिंग में यहाँ पे नीचे बॉटम में आना है, यहाँ पे चेक करना है स्विच टू professional account का ऑप्शन यहाँ पे आपको शो होगा तो उस पर आपको क्लिक करना है। तो मुझे यहाँ पे शो नहीं हो रहा है तो मैं अकाउंट में जाता हूँ फिर से एंड वहाँ पे ही मैं प्रोसेस कंप्लीट करता हूँ आगे की। तो यहाँ पे नीचे आपको स्विच टू professional account का ऑप्शन शो होगा तो इस ऑप्शन पे आपको ईजिली क्लिक करना है। जैसे क्लिक करते थे वन टू थ्री फोर बार आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है। जैसे क्लिक कर देंगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा, यहाँ पे कैटेगरी आ जाएंगी। तो कोई भी एक कैटेगरी आपको सिलेक्ट करना है, आपके हिसाब से जिस कैटेगरी में आप आते हैं तो उस कैटेगरी को सिलेक्ट करें। सिलेक्ट करने के बाद सिंपली कुछ भी नहीं करना, डन पे क्लिक करना है इजीली। अब यहाँ पे मैक्सिमम थर्टी सेकंड तक वेट करना है। वेट करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। टू कैटेगरी आ जाएगी, क्रिएटर एंड बिजनेस। अब यहाँ पे फर्स्ट आपको क्रिएटर पे क्लिक करना है, उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। काम नहीं कर रहा है तो बिजनेस पे क्लिक करें एंड आगे की प्रोसेस आप कंप्लीट कर सकते हैं। ओके, बड़ा ईजी है। तो यहाँ पे मैं क्रिएटर सेलेक्ट कर देता हूँ एंड नेक्स्ट के बटन पे क्लिक कर देता हूँ। अब आगे कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा, यहाँ पे आप फेसबुक को कनेक्ट करना चाहते हो तो यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करके ऐड अकाउंट पे क्लिक करके फेसबुक कनेक्ट कर सकते हैं या not now पे क्लिक करके इसे स्किप कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे स्किप कर देता हूँ। तो मैं not now पे यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पे फिर से आपको स्किप के बटन पे क्लिक करना है। तो अकाउंट यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। यहाँ पे professional dashboard का ऑप्शन भी आपको दिखाया जाएगा। अब बात करते हैं insight ऑप्शन के बारे में। तो यहाँ पे कॉर्नर के इस थ्री लाइन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे गेट insight का ऑप्शन आता है फ्रेंड्स। अगर हम इस ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो क्लिक करने के बाद यहाँ पे बार बार हम एक ही प्रोसेस करते हैं। यहाँ पे सिंपली हम कंटिन्यू पे क्लिक कर देते हैं। जो मैंने स्टार्टिंग में प्रोसेस बताई उससे हम फिर से अप्लाई करते, फिर से डन पे क्लिक कर देते, फिर से कैटेगरी सिलेक्ट कर देते, फिर से यहाँ पे not now पे क्लिक कर देते एंड स्किप कर देते।
अब यहाँ पे problem क्या आती है फ्रेंड्स, ये ऑप्शन तो ऐसे जाएगा नहीं एंड इनसाइड ऑप्शन इस तरह से आएगा नहीं, सॉरी मीन्स होके भी दिखेगा नहीं। ओके, तो यहाँ पे ये ऑप्शन कहाँ पे मैं सबसे पहले दिखाता हूँ आपको। professional dashboard पर क्लिक करना है, तो मैंने तो यहाँ पे क्लिक कर दिया। अब क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको सी ऑल का ऑप्शन आता है अकाउंट insights में, आप देख सकते हो कॉर्नर में। तो इस ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इनसाइट आपको पहले जैसा दिखाया जाएगा, जैसा पहला था वैसे ही आपको शो होगा। जहाँ पे कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन आप पता लगा सकते हैं अकाउंट के बारे में, जैसे कि रीच, एंगेज, फॉलोअर्स या सब एनालिसिस आप चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे भी आ रही है problem, कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करो, आपकी कमेंट देखने के लिए बैठा हूँ यहाँ पे। एंड problem आ रही है ना तो ज़रूर कमेंट करना। एंड जाते जाते ये वीडियो हेल्पफुल लग रहा है, इन्फॉर्मेटिव लग रहा है ना, तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक करना। 200 लाइक का ही टारगेट है, प्लीज़ दोस्तों यहाँ पे इस टारगेट को कंप्लीट करना। एंड इस तरह की और सही जानकारी जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब एंड बेल आइकॉन पे जरूर क्लिक करें। एंड रिटर्न कहना चाहूँगा, कमेंट जरूर करना यार, छोटे छोटे problem के ऊपर भी हम वीडियो बनाते हैं, तो एक ही टॉपिक के ऊपर मुझे मैक्सिमम कमेंट आते हैं, तो उस स्थिति में मैं हंड्रेड एंड वन परसेंट वीडियो बनाऊंगा। तो धन्यवाद, अत्यंत आभारी वीडियो देखने के लिए। Thank you, thanks for watching this video. जय हिंद, वंदे मातरम।